आपको आज बहुत ही इंपोर्टेंट टापिक पढ़ाने वाली हूँ जो है LCM और SCM ठीक है तो सबसे पहले हम देखते हैं LCM ठीक है आईए देखते हैं LCM को हम कहते हैं least common multiple इसे हम least common factor भी कहते हैं ठीक है तो यहां पे मैंने 3 numbers लिये हैं 4 12 and 15 इनका मैं आपको LCM निकालके बत तो सबसे पहले जो method है उसमें हमें इन 3 numbers को एक साथ try jump करना होता है यहां पे 4 12 and 15 ओके अब आपको इसके लिए tables आना जरूरी है तो सबसे पहले हम यहां पर देखेंगे कि कौन सा सबसे छोटा table होता है जिनसे 3 numbers divide हो जाएं तो सबसे पहले में लेती हूँ 2 numbers का ठीक है तो 2 से मैं divide करते हूँ 4 को सबसे पहले देखें 2 2 जा 4 कितनी times divide हुआ 2 times उसी तरह से 12 भी divide होगा 2 से कितनी times होगा divide 2 6 जा 12 अब देखें यहां पर जो 15 है वो तो 2 से divide नहीं होता तो इस number को मैं क्या करूँगी यहां पर as it is write down कर दो ठीक है अब again मैं table लोंगी अभी देखें यहां पर 2 6 और 15 numbers है मेरे पास तो अभी भी यह 2 से divide हो जाएंगे इसलिए मैं again फिर से 2 का table यूज करूँगी यहां पर देखें 2 से यह 2 कितनी बार divide होता है 2 1 जा 2 और 6 कितनी बार divide होता है 2 3 जा 6 ओके और 15 तो divide नहीं होता 2 से तो मैं 15 को as it is write down ठीक है अब यहां पर आप यहां पर अब मेरे पास number है 1 3 & 15 अब 1 को तो मैं as it is write down कर दूँगी अब 3 और 15 जो है 3 के table में आते हैं तो मैं अब 3 का table इस्टार्ट करूँगी 3 3 से 3 कितनी बार divide होता है 1 10 3 1 जा 3 और 15 3 5 जा 15 अब देखें यहां पर मेरे पास numbers आया है 1 1 & 5 अब यह 1 और यह 1 as it is write down कर दिय अब 5 जो है 5 की table से ही divide होगा तो मैं 5 का table यहां पर दोगी 5 बंजा 5 5 की table से 5 1 times divide होगा ठीक है यहां पर हमें last में 1 1 1 1 सबी में मिल गया है अब में क्या करूंगी यह जो हमें मिला है 2 2 मैंने दूसरे table यूज करा था 2 & 3 & 5 इंको multiply करके मैं यहां पर write down कर दो यह आया मेरा 60 60 तो यह ही होगा हमारा LCN least common multiple और 4 12 & 15 ठीक है 60 अब हम देखते हैं SCF SCF क्या होता है highest common factor इसमें हमें numbers के factor निकालने होते हैं जितने भी numbers हो ठीक है उसमें से जो number रहता है common आता है पर उसमें से भी highest number होता है उसको हम लेते हैं तो यहां पर देखिए मेरे पास 4 है 12 है और 18 है तो इनके में अलग-अलग factors निकालने की 4 के लिए अलग factors फिर 12 के लिए again ठीक है और 18 के लिए यह देखिए अब 4 हमारा 2 के table से divide होगा 2 2 जा 4 again 2 से divide होगा 2 बंजा 2 ठीक है तो यहां पर 4 के क्या-क्या factor आए है 2 multiply 2 ठीक है उसी तरह से 12 के लिए प्रोसे कर लूगी मैं 2 से ठीक है 2 6 जा 12 अगें 2 से ठीक है 2 के table से इसको 2 3 जा 6 अब 3 के table से होगा है 3 बंजा 3 तो इसी तरह से 12 के क्या factor आया है मेरे पास 2 multiply 2 multiply 3 अब मैं 18 के लिए इसी तरह से process करूगी देखिए यह भी 2 से होगा divide 2 9 जा 18 अब यह जो 9 है आप उसे divide नहीं होगा आप में अगें इससे आगे वाला table रोंगी 3 का 3 जा 9 अगें फिर 3 से हो जाएगे divide 3 बंजा 3 तो 18 के हमारे पस क्या factors आया है 2 multiply 3 multiply 3 आप यहाँ पे देखिए यह जो 4 12 ए 18 है इसका हम SCF निकाल रहे हैं तो इन तीनों में कौन कौन से number common है ठीक है यहाँ पर है 2 तो 2 इसमें भी है और इसमें भी है तो हम जब SCF निकालते हैं तो जो इस common number होता है उसको यहां पर write down करते हैं आप देखें यहां पर भी 2 है यहां भी 2 है पर यहां पर again 2 नहीं है तो हम नहीं लिखेंगे आप देखेंगे इन दोनों में तो 3 है पर यहां पर 3 नहीं है तो हम उसको आगे मैं एक और वीडियो बनाऊंगी LCM और SCF का जिसे कि आपको पूरा टॉपिक ये क्लियर हो जाएगा तो प्लीज सस्क्राइब मैं वीडियो और प्रेस बेल आइकोन ओके?